इस साल छत्तीसगढ़ में चुनाव होने वाले हैं दोस्तों, और चुनाव से पहले माहौल भयंकर तनावपूर्ण हो चला है। छत्तीसगढ़ के रायपुर में बवाल अभी से नहीं है बल्कि काफी समय से मचा हुआ है। आपको याद होगा रामनवमी के वक्त में भी छत्तीसगढ़ में हिंसा हुई, ऐसी कई खबरें जो है सामने आ चुकी है। और मैं उम्मीद करती हूं कि ये बात भी आपकी जानकारी में होगी दोस्तों कि छत्तीसगढ़ में इस साल चुनाव होने वाले हैं और अभी अगर वर्तमान सरकार की बात की जाए तो सरकार में कांग्रेस है, लेकिन तस्वीरें जो है दोस्तों जो सामने आ रही है वो चिंताजनक तस्वीरें हैं, क्योंकि अब किस तरीके से हिंसा भड़क रही है, किस तरीके से हिंसा का पैमाना बढ़ रहा है, वो चुनाव के लिहाज से बहुत ज्यादा चिंताजनक है। हत्या के जवाब में हत्या हो रही है, इसको आप चिंताजनक नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे। और अब पुलिस की कार्यवाही में सामने आया है कि सोशल मीडिया के जरिए भड़काऊ पोस्ट करके इस विरोध को हिंसा में तब्दील करने की कोशिश हो रही है। भड़काऊ पोस्ट करने के मामले में रायपुर पुलिस ने भाजू में नेता केस, उसके ऊपर केस दर्ज किया है दोस्तों। भाजू में यानी भाजपा युवा विंग जो है दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी की जो युवा विंग है, उसकी जो युवा शाखा है, उसके नेता पर पुलिस ने केस दर्ज किया है। लेकिन केस क्यों दर्ज किया है, इस खबर में आप ये बात पूरी तरीके से जान पाएंगे, इसलिए आखिर तक हमारे साथ बने रहिएगा। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं the nation. Bharatiya Janata Yuva Morcha, जी हाँ दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी की युवा शाखा है, आप, आप कह सकते हैं यूथ विंग है, और इसके मंडल अध्यक्ष शुभांकर द्विवेदी के खिलाफ रायपुर पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। रायपुर आप समझ गए होंगे छत्तीसगढ़ का मामला है, तो ये छत्तीसगढ़ के भाजपा ने, नेता आप कह सकते हैं इनको। इंटर रिलीजन मैरिज यानी अंतर धार्मिक विवाह को लेकर छत्तीसगढ़ के बेमेतरा में मुसलमानों के सामाजिक बहिष्कार यानी बॉयकॉट का आह्वान किया गया। ये जो आह्वान है, पुलिस के मुताबिक ये आह्वान हिंदुवादी नेताओं ने किया। बताया जा रहा है कि इस आह्वान के बाद से ही पूरे गांव में तनाव फैल चुका है। छत्तीसगढ़ के बेमेतरा में सांप्रदायिक हिंसा में दो समुदाय आपस में भिड़े, जिसमें काफी समय पहले खबर आई थी कि 23 साल के युवक भुवनेश्वर साहू की मौत हो गई थी। The wire ने खबर में लिखा है कि साहू की मौत के बाद ही विश्व हिंदू परिषद द्वारा बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन किए गए, जिन्हें अनौपचारिक तौर पर भाजपा का समर्थन प्राप्त था। अनौपचारिक यानी अनऑफिशियल तौर पर भाजपा का समर्थन प्राप्त था, ऐसा हम नहीं कह रहे, The Wire की खबर कहती है। The Wire ने आगे लिखा है कि कुछ दिन बाद जवाबी कार्यवाही होती है, यानी साहू की हत्या पहले हुई और जवाबी कार्यवाही में क्या हुआ सुनिए। जवाबी कार्यवाही में गांव में अल्पसंख्यक समुदाय यानी मुस्लिम समुदाय के पिता और पुत्र दोनों की हत्या कर दी गई, यानी बाप और बेटे दोनों को मार दिया गया।
रायपुर जिले के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक हैं, एसएसपी हैं प्रशांत अग्रवाल साहब। इन्होंने कहा है कि बीरनपुर की घटना से संबंधित नफरती भाषण की शिकायत पर हमारी जांच के आधार पर हमने द्विवेदी के खिलाफ सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने के लिए एफआईआर दर्ज की है। मामले में भारतीय दंड संहिता यानी आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए और 505 दो के तहत मामला दर्ज किया गया है। इससे पहले शुभांकर द्विवेदी के अलावा आठ भाजपा पदाधिकारियों को भी बीते दिनों पुलिस की तरफ से नोटिस भेजा जा चुका है। दोस्तों, उन पर सोशल मीडिया पर घृणास्पद टिप्पणियां करने का आरोप है। घृणास्पद सीधे तौर पर भड़काऊ टिप्पणियां करने का आरोप है। टिप्पणियां पार्टी के आधिकारिक सोशल मीडिया हैंडल से भी किया गया था। अब सोचिए इस बात को, यहां पर कहने का मतलब यही है कि भाजपा के आधिकारिक सोशल मीडिया हैंडल से भी ये टिप्पणियां की गई है। और ये बार-बार हम कह रहे हैं दोस्तों, हमारा दावा नहीं है, दवाए ने जो लिखा है हम वो आपको बता रहे हैं। यानी भड़काऊ पोस्ट करने का चलन जो है वो शुरू कर दिया गया। भड़काऊ बयानबाजी और भड़काऊ पोस्ट करने का सिर्फ एक नतीजा होता है दोस्तों कि उससे सामाजिक सौहार्द बिगड़ता है, दो समुदाय आपस में भिड़ते हैं, हत्या होती है, हिंसा भड़कती है, माहौल बिगड़ता है। और वो सब कुछ इस वक्त आप इस पूरी खबर में सुन पा रहे होंगे जो हम आपको बता रहे हैं। यानी छत्तीसगढ़ में वही हुआ है जो अभी आपको हम बता रहे हैं, यहाँ भी कुछ ऐसा ही हो रहा है। सवाल ये कि भड़काऊ पोस्ट और भड़काने वाली गतिविधियों की वजह से अगर राज्य में, अगर छत्तीसगढ़ में चुनाव से पहले मात्र तीन दिन में तीन हत्याएं हो जाती हैं, तो क्या ये छत्तीसगढ़ की कानून व्यवस्था पर सवालिया निशान खड़े नहीं करता? बेशक देखिए, यहाँ पर रायपुर पुलिस ने दोषियों के खिलाफ कार्यवाही करनी शुरू कर दी है, उनके खिलाफ केस दर्ज करना शुरू कर दिया है, एक्शन लेना शुरू कर दिया है, मगर क्या इसके अलावा सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने वालों के खिलाफ इससे ज्यादा कार्यवाही होगी? ये एक सवाल है और एक उम्मीद भरा सवाल है कि छत्तीसगढ़ पुलिस कानून व्यवस्था को सुचारू ढंग से चलाने के लिए हर संभव काम करेगी या फिर नहीं। इस उम्मीद भरे सवाल के जवाब का इंतजार दोस्तों फिलहाल किया जा रहा है। जैसे ही जवाब निकलकर सामने आता है हम फिर हाजिर हो जाएंगे। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।